मित्रों नमः संस्कृताय। मैं प्रकाश सर वाराणसी से आप सभी लोगों का E-Learningwithdurgesh में एक बार फिर से स्वागत करता हूं। और आज हम सभी लोग आप लोगों के लिए एक नया क्लास देने जा रहे हैं। हिंदी का एक नया क्लास स्टार्ट हो गया है जो कि डेली इसी टाइम एक बजे ही लाइव होगी। और इसमें आप सभी लोगों को यूपी टेट हो, super TET हो और इसके साथ ही साथ लेखपाल जो भर्ती आने वाली है, जो यूपी ट्रिपल एस सी करवा रही है, इस लेवल में जितने भी कहीं भी अगर आप लोग सामान्य हिंदी का क्लास करेंगे, सामान्य हिंदी अगर आप लोग कर रहे हैं तो ये मान के चलिएगा कि सारे के सारे क्वेश्चन, महत्वपूर्ण क्वेश्चन को हम लोग यहाँ पर डिस्कस करेंगे। तो सभी लोगों को नमस्कार। सभी लोग एक बार क्लास को जरूर शेयर कर दें ताकि आप सभी लोगों तक, मित्रों तक, सभी लोगों तक पहुंच जाए। और आप लोगों को यह super TET के लिए जो मैं बोल रहा था कि हिंदी की क्लास आएगी, वो क्लास अब आ चुकी है। तो चलिए सबसे पहले हम लोग क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन आप लोगों के सामने है यहाँ पर। सभी लोगों को नमस्कार। तो सबसे पहला जो क्लास है आप लोग सामने है, तो यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, पहला क्वेश्चन है घ का उच्चारण स्थान कौन सा है। तो घ देखिए ध्यान से, अभी हम लोग सरल से कठिन की ओर चलेंगे, ठीक है, सरल से कठिन की ओर चलेंगे। तो कुछ सरल क्वेश्चन मिलेंगे पहले, उसके बाद आपको कुछ कठिन क्वेश्चन भी दिखाई देंगे हिंदी के भी। तो क्लास स्टार्ट हो चुकी है, तो धीरे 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 करते करते आप लोगों को मिलेगी ही मिलेगी। तो सबसे पहला क्वेश्चन, तो ये घ है अकुह विसर्जनीय नाम कंठ, संस्कृत वाला ही नियम लगा करके आप यहाँ पे भी कर लोगे। जहां तक संस्कृत के नियम से आपका क्वेश्चन बन जाएगा वहां तक मैं उस नियम से बताऊंगा, जहां कुछ अलग समझ में आएगा वहां पर मैं उन अलग वाले चीजों को यहां पर डिस्कस कर लूंगा, बता दूंगा कि देखिए यहां पर जो है आपका ये संस्कृत में नहीं है लेकिन यह हिंदी में है, मैं उस चीज को वहां पर डिस्कस करता चलूंगा। तो सबसे पहला क्वेश्चन राइट आंसर सभी लोग दिए हैं बी। और मैं माननीय सौरभ सबसे रिक्वेस्ट करूंगा, अगर वो हमारी आवाज उनके तक पहुंच रही है तो अगर कोशिश करें तो हर क्वेश्चन पे पोल लगा दें तो ज्यादा सही होगा। आज जो है आप हर क्वेश्चन पे पोल लगाएं हिंदी वाले क्वेश्चन में। क्वेश्चन नंबर टू हम लोग चलते हैं। क्वेश्चन नंबर टू, निम्न में अर्धस्वर कहलाता है। अब देखो यहां पर ये अर्धस्वर का जो कॉन्सेप्ट है यह संस्कृत में नहीं है। जो अर्धस्वर का कॉन्सेप्ट है यह संस्कृत में नहीं है और यह केवल और केवल आपको हिंदी में दिखाई देता है यहाँ पर। तो अब आप लोग बताइएगा कि अर्धस्वर इसमें से कौन है। सबसे पहला मतलब यहाँ पर दूसरा क्वेश्चन आपके सामने दिखाई दे रहा होगा। क्वेश्चन है निम्न में अर्धस्वर कहलाता है। तो अर्धस्वर कौन सा कहलाता है? य, प, र, ल। अब आपको स्पष्ट हो गया होगा कि हाँ इसमें से अर्धस्वर कौन है। तो जैसा कि आप लोग जानते हैं, जो लोग हिंदी पढ़ते होंगे वो हिंदी में दो वर्णों को, एक तो य और एक व, इन दोनों वर्णों को क्या कहा जाता है? अर्धस्वर कहा जाता है। य और व को याद कर लीजिएगा, अर्धस्वर दो बताए गए हैं, एक य और एक व। तो इसके हिसाब से यहां पर राइट आंसर जो आएगा वह आएगा य, माने पहला आंसर।
सेकंड नेक्स्ट वाले क्वेश्चन में चलते हैं। क्वेश्चन नंबर तीन में थोड़ा देख लेते हैं कि यहाँ पर हाँ सारी चीजें बिल्कुल व्यूज चीज आ रही हैं आप लोगों की, जो दिखाई दे रहा है वो साफ दिख रहा है, ठीक है, इसमें कोई भी दिक्कत नहीं है कहीं से। तो नेक्स्ट क्वेश्चन का आप लोग जवाब दीजिएगा, तब तक मैं आप लोगों के चैट को भी थोड़ा सा एक बार जरूर देखना चाहूंगा कि चैट पे आप लोगों का कैसा आ रहा है। क्वेश्चन जहां भी संस्कृत से कुछ अलग बनता होगा उस चीज को मैं बताता चलूंगा, ठीक। सभी लोग राइट आंसर कर रहे हैं। आयुष्मान भव, दिग्विजयी भव, चिरंजीवी भव, कीर्तिमान भव, नाम मैं नहीं लूंगा किसी का, कल्याण मस्तु।
तीन में थोड़ा देख लेते हैं कि।
आप लोग समझ जाइएगा कि मैं किसका चैट ले रहा हूं किसका नहीं ले रहा हूं, आप लोग ध्यान समझिएगा। सभी लोग बिल्कुल सही जा रहे हैं। चलिए तो अब इस वाले क्वेश्चन में जो क्वेश्चन नंबर तीन है, महाप्राण ध्वनियां व्यंजन वर्ग में किससे संबंधित हैं? जो महाप्राण है आप लोग पढ़े होंगे, जो बाह्य प्रयत्न होता है वो एक होता है उसमें अल्प प्राण, अल्प प्राण और एक होता है महाप्राण। व्यंजनों के लिए कुल आठ बताए गए थे, कौन कौन था? संवार, अनाद घोष, विवार, श्वास घोष और अल्प प्राण महाप्राण। इसमें से अल्प प्राण किसका है? संस्कृत का नियम यहाँ बिल्कुल आप काम करवा लीजिएगा कि वर्गों का पहला, तीसरा, पांचवा और यण प्रत्याहार वाले सबके सब अल्प प्राण में होंगे। वर्गों के दूसरे, चौथे और जो सल प्रत्याहार था महाप्राण होता था, तो वर्गों का दूसरा, चौथा महाप्राण होगा। यहाँ क्वेश्चन पूछा गया था महाप्राण किसमें जाएगा, तो क्या हो जाएगा? दूसरा और चौथा। राइट आंसर इसका क्या मिल जाएगा? प्रश्न संख्या तीन, राइट आंसर सी, बिल्कुल करेक्ट आंसर दे रहे हैं आप लोग। यह परीक्षा यूपीटीजीटी की 2013 में पूछी गई थी यह क्वेश्चन। प्रश्न संख्या चार हम आते हैं, हिंदी वर्णमाला में ऊष्म व्यंजन कौन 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 से है? मैं आपको बता दूं कि संस्कृत से ही जैसा यह क्वेश्चन है, जो लोग संस्कृत हमारे साथ करते होंगे उनका यह क्वेश्चन कहीं से गलती नहीं होगा, कतई गलत नहीं होगा। तो सभी लोग प्रश्न संख्या चार के लिए उत्तर करें, और अगर हमारे हमारी आवाज सौरभ सर तक पहुंच रही हो तो प्लीज पोल लगाएं, पोल अगर हो पाए तो जरूर लगाएं, अगर वो हमारी आवाज सुन रहे हैं तब, अदरवाइज फिर क्लास तो चल ही रहा है। इस वाले क्वेश्चन में सभी लोग सभी क्वेश्चन का जवाब दें, नहीं तो सभी लोग चैट कर रहे हैं, ठीक है। स स स आप ये संस्कृत वाले दिमाग से लगाते चलें, सल उष्माण, सल उष्माण, तो सल प्रत्याहार के जिसमें यह तीनों स और ह आते हैं, यह उष्म व्यंजन कहे जाते हैं। इनके उच्चारण में हमारे मुख से थोड़ी प्राणवायु अधिक निकल, निकलती है, थोड़ा अधिक निकलने की वजह से यह क्या हो जाता है, यहाँ पर उष्म व्यंजन कहा जाता है, ठीक। आगे चलते हैं, यह पीसीएस की प्री परीक्षा 2012 में पूछी गई है। मैं यहाँ पर क्वेश्चन इसलिए यहाँ पर थोड़ा जो हमको डाटा मिल पाया है उसको मैं यहाँ पर रखने की कोशिश किया हूं, अगर आप लोगों को दिक्कत होगा तो मैं इसको हटा भी दूंगा। लेकिन यह क्वेश्चन आप सोचिए कि आपके Uttar Pradesh TET, super TET, ट्रिपल एस सी मतलब यूपी ट्रिपल एस सी जो लेखपाल भर्ती परीक्षा में है, और जो यह पीसीएस लेवल में सोचो प्री में ऐसा क्वेश्चन पहले आता था, यह भी है, अभी भी आ सकता है, प्री में आ सकता है। मेंस वाले पेपर तब ऐसे होते थे पहले, लेकिन अब मेंस वाले पेपर बदल गए हैं थोड़े। तो उसके बाद में मैं आपको बता दूं कि जितनी एसएससी की परीक्षाएं होती हैं और जो भी आपकी सामान्य हिंदी वाले लेवल में परीक्षा में क्वेश्चन होता है, वो सब के सब क्वेश्चन उसके लेवल आपको देखने को यहाँ पर मिलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भाषा की सार्थक लघुत्तम इकाई है। आज मैं ज्यादा चैप्टर को इसमें नहीं रखा हूं, थोड़े में ही रख कर करके आप लोगों को देने की कोशिश किया हूं। अब यहां पर जो प्रश्न संख्या पांच है ना, पांच, एक तो इसका ऑप्शन ही नहीं है, चलिए हम देख लेते हैं। भाषा की सार्थक लघुत्तम इकाई इसी में से आप बताइए क्या है, शब्द, ध्वनि या वाक्य। तो जो लघुत्तम इकाई है ना वो ध्वनि से प्रारंभ होती है यहाँ पे, ठीक। भाषा की जो यहाँ पर लघुत्तम बताया जा रहा है कि भाषा के लिए क्या होगा, तो ये मान के चलिएगा कि यह लघुत्तम जो है इसके हिसाब से जो ऑप्शन यहाँ पर दिखाई दे रहा है, जो अभी यहाँ पे बचा है, देखने पे तुरंत दिमाग पे नहीं आया कि इसमें क्या है। फिलहाल बी वाले पे आप यहाँ पर अगर डालना है तो आप डाल लीजिए पद, शब्द, पद, ध्वनि, वाक्य। तो ध्वनि से प्रारंभ हो जाता है, लघुत्तम इकाई ध्वनि होती है। तो टेट परीक्षा यूपी टेट 2013 में क्वेश्चन पूछा गया है। आगे देखते हैं, जो छह वर्ण है, यह इसके बारे में बहुत बार क्वेश्चन आता रहता है, बहुत बार क्वेश्चन आता रहता है। आप देखते चलिए, आप बस देखते चलिए, दिमाग पे बस आप लगाते चलिए कि हाँ कहाँ पे क्या इसमें मिलता जा रहा है। हम्म महाप्रा सॉरी ये क्वेश्चन जो है, हाँ छह छह वाला क्वेश्चन, ये प्रश्न संख्या छह, छह वर्ण किसके योग से बना है, यह दोनों परीक्षाओं में बहुत महत्वपूर्ण है, हिंदी हो संस्कृत हो, ये दोनों विषयों के लिए बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है यह। तो आप सभी लोग इस प्रश्न का उत्तर जरूर बताइएगा। सबको पता है कि जब हम क में यह स और अ को मिलाते हैं तो छ बनता है, च छ को नहीं। अब यहाँ पे चूंकि इसको वह पूरा कर करके दे दिया गया है, तो क में जब हम इस स को मिलाएंगे, सॉरी यहाँ छ हलंत मत करें क्योंकि यहाँ पे आपका पूरा दे दिया गया है, तो यह पूरा का पूरा वर्ण छ बन जाता है। ठीक, अगर हलंत लगाते हैं तो यहाँ हलंत में ही बन जाएगा। ये भी देखिए, यह लेखपाल या फिर आप कह सकते हो नलकूप परीक्षाएं जो होती हैं, जो यूपी ट्रिपल एस सी करवाती है, अधीनस्थ चयन सेवा आयोग जो करवाती है वो, चाहे या उत्तर प्रदेश स्टेट में भी, यह क्वेश्चन बहुत महत्वपूर्ण है, इसको आप नहीं छोड़ सकते। इसके साथ में छ और एक त्र और एक ज्ञ, यह कई बार क्वेश्चन त्र ज्ञ ज्यादातर उसमें छ को ही पूछा गया है, तो आप इसको छोड़ नहीं सकते हैं। ऐसे क्वेश्चन को आप अपने दिमाग में बैठाते चलें, या हिंदी में हो या संस्कृत में, दोनों क्वेश्चन सेम जगह सेम तरीके से आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिंदी की तालव्य ध्वनियां हैं। तालव्य ध्यान रखिएगा, चाहे वह हिंदी में हो चाहे संस्कृत में हो, यह तालु वाला तालव्य का है। जहां पे अंतर आएगा मैं वहां जरूर बताऊंगा, ठीक है। जो लोग हमारे साथ में चूंकि संस्कृत बहुत दिनों से पढ़ रहे थे तो आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि हाँ इसमें कहाँ पे चेंजिंग आएगा, मैं बताता चलूंगा। जो लोग हिंदी हमारे साथ पढ़ेंगे उनको बहुत ही हेल्प मिलेगा, क्योंकि हम संस्कृत और हिंदी दोनों का एक तरीके से एनालिसिस दे देंगे, कहाँ पे क्या अंतर है उस चीज को आप नोट कर लेना और बाकी चीजें सब दिमाग लगाते चलो। तो तालव्य की ध्वनियां क्या है? ईचू यशा नाम तालु, पढ़े होंगे आप लोग, ईचू यशा नाम तालु। ई का ध्यान देना, ई चू, चू मतलब च वर्ग, च छ ज झ ना, य और यह श, ये सब क्या होते हैं? सब तालव्य के होते हैं। तो राइट आंसर क्या आ जाएगा इसका? ए। बिल्कुल सही कर रहे हैं जितने भी सभी लोग हैं, ए कर रहे हैं, एक आध लोग उसी में सी कर दिए, नहीं सी वाला आंसर यहाँ पे नहीं सही है। अगर आप लोग बैक उत्तर कर रहे हो तो क्वेश्चन नंबर डाल के करो, अदरवाइज राइट आंसर आप कर रहे हो, बहुत अच्छा। जहां नहीं समझ में आएगा जरूर पूछना। सोच लो कि यह पीएससी में भी पूछा गया है, जो पीसीएस लेवल परीक्षाएं होती हैं, जो जीआईसी का पीसीएस यूपी पीएससी जो करवाता है, वह जो करवाया था पीजीटी परीक्षा 2009 में, उसमें यह क्वेश्चन पूछा गया था। कितना सरल क्वेश्चन था, बहुत अच्छा। कौन सी ध्वनि अल्प प्राण है? सोचो, महाप्राण अल्प प्राण से क्वेश्चन लगातार बन रहा है, लगातार बन रहा है। अल्प प्राण महाप्राण से क्वेश्चन लगातार बन रहा है। कौन सी ध्वनि अल्प प्राण है? ये भी सोचो, पीजीटी 2009 में ही पूछा गया था, ख ध च त जो भी है। अभी आपको मैं बताया हूं इसका उत्तर। अभी कुछ देर पहले मैं अल्प प्राण और महाप्राण के बारे में थोड़ी सी चर्चा किया था। क्या था? वर्गों के पहले, तीसरे, पांचवें और यण प्रत्याहार के वर्ण अल्प प्राण होते हैं। वर्गों के दूसरे और चौथे और सल प्रत्याहार के वर्ण जो होते हैं क्या होते हैं? महाप्राण होते हैं। तो अल्प प्राण वर्गों के पहला, ये दूसरा है, ये चौथा है, ये दूसरा है, तो वर्गों का पहला वर्ण त वर्ण यहाँ पे दिया गया है और यहाँ पर क्या हो गया आपका त जो दिया है ये क्या हो जाएगा आपका अल्प प्राण। एक चीज मैं और आपको बता दूं कि हिंदी में जहां भी इस तरीके से क्वेश्चन आते हैं उसमें हलंत नहीं लगा कर दिया जाता है, जबकि संस्कृत में शुद्धता लिख के आता है, त हलंत इस तरीके से, इस तरीके से लिख करके आता है ना। जबकि यहाँ पे देखो त, अगर कोई कह दे कि ती, सोचो तो इसका मतलब ई उच्चारण स्थान आएगा ना, मिक्स वाला क्वेश्चन यहाँ हो गया टाइप का। तो ऐसा क्वेश्चन यहाँ पर थोड़ा सा इधर उधर बन जाता है, दिमाग लगाना पड़ता है कि हाँ ये ऐसा भी हो सकता है वैसा भी हो सकता है, लेकिन संस्कृत जो है एकदम बिल्कुल शुद्ध लिख के देता है। यहाँ हलंत वगैरह नहीं लगा होता है, आप घबराने की बात नहीं है, लगा सकते हो। ठीक, देखो बहुत कम में हलंत लगाए, हालांकि यहाँ देखो यहाँ पर हलंत लगा दिए हैं। हिंदी की स्पर्श घोष महाप्राण दंत्य व्यंजन ध्वनि है, माने पहले स्पर्श घोष भी हो, वह वह महाप्राण भी हो और वह दंती हो, तब बताइए। तो पहले चेक करो कि स्पर्श सभी के सभी स्पर्श हैं कि नहीं। तो कादयो मावसाना स्पर्शा क ख ग घ ङ च छ ज ञ ट ठ ड त प, फ, म, तो ह तो इसमें नहीं आएगा, पहले ह को काट के साइड करो। अब जो बचे हैं उसमें देखो कौन दंती है, दंती यहाँ पे दिया गया है ना, दंती भी होना चाहिए। दंती कौन है? तो त थ द ध न वाले में दंती होंगे, त थ द ध न, तो ये दो आ रहे हैं, प फ ब में जा रहा है ओष्ठ का, इसको कट कर दो। अभी देखो इसमें महाप्राण वाले को चुनना है, तो वर्गों के पहले सॉरी दूसरे और चौथे चुनना है केवल, तो त थ होगा, द तो तीसरा वर्ण हो जा रहा है, यह दूसरा वर्ण हो जा रहा है, तो यह तो अल्प प्राण हो जाएगा, महाप्राण में थ होगा। थोड़ा सा दिमाग लगाने का था, ध्यान देना। अब घोष वगैरह तो आपका बात ही अलग हो गया। हमको पहले दंती हम चेक कर सकते हैं, महाप्राण हम चेक कर सकते हैं, स्पर्श हम चेक कर सकते हैं, सामान्य सी बात है। स्पर्श मतलब क से लेकर के म तक की ध्वनियां, तो क से लेकर के म तक को आप ले लिए तो इसमें से एक ठो ह पहले कट गया, फिर उसके बाद दंती वर्ण अगर ले रहे हो या फिर सीधे सीधे दंती ही ले लेते हो तो ये दोनों कट जाएंगे, केवल थ त थ द बचेगा। इसमें से महाप्राण होने के लिए जो दूसरा वर्ण है वो महाप्राण होगा, जो यह अल्प प्राण, अगर यही क्वेश्चन में लिख दें केवल यहाँ महा अल्प प्राण बदल दें और सब कंडीशन बदल दें तो ये महा अल्प प्राण में चला जाएगा। फिलहाल यहाँ महाप्राण एक ही है, दोनों नहीं है, तो केवल सी करेक्ट हो जाएगा। थोड़ा ध्यान से देखेंगे तब समझ में आएगा। जो लोग पूरा पढ़े होंगे हमारे साथ में उनका यहाँ पर जरूर काम करेगा। प्रश्न संख्या दसवां, और दसवें का उत्तर क्या होगा? संस्कृत में आप लोग पढ़े होंगे और हिंदी में यहाँ पर आप लोगों को उत्तर देना है कि हिंदी वर्णमाला में अयोगवाह, तो ध्यान देना हिंदी वर्णमाला में अयोगवाह दो ही हो माने जाते हैं, यहाँ चार नहीं माने गए हैं, यहाँ पे दो माने गए हैं, ठीक। तो कौन कौन से अयोगवाह होंगे आप यहीं पर बता दोगे तो उत्तर आपका करेक्ट हो जाएगा। यहाँ पर हिंदी में ध्यान देना दो ही अयोगवाह और संस्कृत में चार अयोगवाह आप लोग बताते हो, ठीक। तो दूसरा पॉइंट आपको मिल गया कि अयोगवाह जो है वो थोड़े अलग हैं। पहला क्या मिला था? पहला यह मिला था कि क्वेश्चन में कि कौन सा अल्प स्वर अर्धस्वर है, ये संस्कृत में नहीं दिखाई देता है, तो अर्धस्वर यहाँ पर य और व मिल गए। और दूसरी चीज यहाँ पर दूसरा आंसर एक अलग जो अभी जा रहा है अयोगवाह का, तो अयोगवाह संस्कृत में चार और यहाँ पर दो माने गए हैं, अंग और अह। हालांकि आप संस्कृत वाले नियम से इसको सही कर सकते हैं, क्यों? क्योंकि अयोगवाह क्या था वहां पर, अंग अह जिह्वामूलीय और उपधमानीय, तो ये दोनों तो ऑप्शन में इसमें दे ही नहीं, दिया ही नहीं है। अंग और अह में से दो दिए गए थे तो ये तो आप करेक्ट कर ही लोगे। तो लेकिन क्वेश्चन आ जाए कि अयोगवाह कितने हैं, तो अयोगवाह यहां पर वर्ण दो ही हैं, ठीक, अंग और अह ना, यही है ना। और उसके बाद में यह संस्कृत में अगर आएगा तो चार आप वहां पे बताओगे, वो वहां पे आ जाएगा अनुस्वार विसर्ग जिह्वामूल्य उपधमानीय, तो वहां पे हो जाएगा। ये भी क्वेश्चन देखो, यह ट्रिपल एस सी में पूछा गया है, अर्थात लेखपाल वगैरह या फिर जो ट्रिपल एस सी परीक्षा कराएगी उसमें यह क्वेश्चन आ सकता है, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन देखना थोड़ा, इस क्वेश्चन में निम्न में बताइए कि किस शब्द में द्वित्व व्यंजन है। अब ये द्वित्व क्या होता है, अगर आपको पता होगा द्वित्व व्यंजन, अगर आप समझ पाए तो उत्तर दीजिए, अपना तर्क लगाएंगे तभी समझ पाएंगे कि द्वित्व क्या होता है। द्वित्व, द्वित्व मतलब एक ही वर्ण दो बार आए, ठीक। नेम ठीक से देखो, कोई और बता देगा कहां का अब। चलिए जल्दी बताएं। तो इस प्रश्न का उत्तर सभी लोग शेयर नहीं किए हैं, आज हिंदी की क्लास है, सभी लोग शेयर करें, सभी लोग जितने भी हो सके सभी लोग शेयर करें, मैक्सिमम शेयर लोग शेयर करें। मैं बताया था, जैसा कि मैं बताया था कि आप लोगों को हिंदी की क्लास जल्दी से ही मिलना प्रारंभ हो जाएगा और वह प्रारंभ हो चुका है। अब आप लोग हिंदी में भी मजबूती से तैयारी कर सकते हैं। तो इसमें दिल्ली में देखो ध्यान देना, ल और ल दो बार आया है, ठीक। जो दिल्ली में है यहाँ ल और ल, तो ये जो ल का द्वित्व हुआ है, एक ही एक ही वर्ण अगर दो बार आए तो उसको द्वित्व बोलते हैं। यहां पर है लेकिन त के बाद स आ गया है, ठीक, तो यह त स द्वित्व नहीं माना जाएगा। एक ही वर्ण अगर दो बार आए, जैसे एकस्मिन्नवसरे, ते कस्मिन, यहां देखो ध्यान देना दो हो जाता है, एकस्मिन न व स रे, तो जो यहाँ पे दो बार न आ गया वो हो जाता है आपका भिन्न में न क्या है, द्वित्व है, ठीक। बहुत अच्छा क्वेश्चन। आप यहां देखिएगा यह कौन से व्यंजन कहे जाते हैं, थोड़ा इस प्रश्न के हिसाब से उत्तर सभी लोग करो, प्रश्न पढ़ो उत्तर करो। बहुत अच्छा, बहुत अच्छा, कल्याण मस्तु। जो लोग लाइक शेयर कर देते हैं वो देखो एक चीज बताएं कि गुरु से कपट न मित्र से चोरी, के होई निर्धन और के होई कोढ़ी। बिल्कुल हिंदी की क्लास डेली मिलेगी, संस्कृत की क्लास आगे बढ़ा दी गई है, संस्कृत भी डेली मिलेगा, हिंदी भी डेली मिलेगा। यह क्लासेस जो है संस्कृत वाली क्लास सबसे फीडबैक मांग लिया गया है, सात चार बजे से वो डेली लाइव होगी, ठीक। अभी दो बजे से बात किया जा रहा था बट लगातार मेरी क्लासेस दो हो जाती, इसलिए मैं उसको चार बजे वाले में डालने की कोशिश कर रहा हूँ, ज्यादा से ज्यादा क्लास देने की कोशिश की जा रही है। तो ये ध्यान देना, स स स ह में से कौन से व्यंजन कहलाते हैं, आ, कौन से व्यंजन यह कहलाते हैं स स स ह। तो ध्यान दो, यह इस टाइप का जो आ, क्या बोलते हैं इसको, वर्गीकरण होता है या इस टाइप से जो अलग किए गए हैं, यह जो अलग किया गया यह हिंदी में होता है इस तरीके से, ठीक। संस्कृत में तो हम लोग अल्प प्राण महाप्राण इस तरीके से कर लेते हैं, उसमें व्यंजन कर लेते हैं, इस तरीके से कर लेते हैं। लेकिन जो प्रकंपी, संघर्षी, स्पर्श संघर्षी, ये सब जो जो ऑप्शन है ये आपको हिंदी में ही दिखाई देते हैं। तो ध्यान देना, इसको संघर्षी कहा जाता है। क्या कहता है? संघर्षी कहा जाएगा। इसको एकदम बिल्कुल दिमाग में बैठाते चलो, और हम जब दो चार बार करवा देंगे ना तो अपने आप ही आपको यह दिमाग में आ जाएगा। यह है उष्म संघर्षी। क्या है? संघर्षी तो है, स्पर्श नहीं, उष्म संघर्षी। अगर इसको पूरा नाम दे दें तो इसके साथ में अगर उष्म लगा दिया जाए तो वो और सही हो जाता है। तो यह कौन सा संघर्षी है? ऊष्म संघर्षी, जिसमें तीनों स और ह आता है। ठीक, यहां पे ध्यान देना, स स स ह, ये आप इस वाले क्रम को विशेष ध्यान देना, चाहे जिस भी क्रम में दे दें, लेकिन आप उस तरीके से लीजिएगा। जानते हैं इसमें एक शब्द आता, एक ठो और क्वेश्चन आता है कभी कभी कि लुंठित क्या है। लुंठित व्यंजन र को कहा जाता है। र क्या है? लुंठित है ना, र को लुंठित कहा जाता है और जो ल है उसको पार्श्विक कहा जाता है। क्या कहता है? ल को पार्श्विक। इसको दिमाग में रखना, आगे क्वेश्चन हो सकता है आ जाए। ल को पार्श्विक और र को लुंठित, इसको ध्यान रखना। ये चीज जो एक एक चीजें अभी जोड़ना है आपको दिमाग में, संस्कृत के साथ इसको अलग से जोड़ना है, उसको मैं बता दूंगा। अभी जो आ, आप पढ़ रहे हो बस इस क्वेश्चन पे अभी ध्यान दो। फिर आगत वगैरह जो होते हैं, जो आगत व्यंजन होते हैं, ठीक है, उसको भी मैं आगे बता दूंगा। आगत व्यंजन दो होते हैं, जो लोग पता होगा वो कमेंट कर दे, अदरवाइज मैं अभी बता दूंगा, धीरे धीरे बताऊंगा। एक एक डाटा दिमाग में फिट करूंगा तो ज्यादा सही रहेगा। सब एक ही साथ करेंगे तो फिर नारायण फिर गलत हो जाएगा, फिर सब उठा पैट बैठ जाएगा दिमाग में। बताइए कि नवीन विकसित ध्वनियां कौन सी हैं? नवीन विकसित ध्वनियां कौन सी हैं? इसमें से आपको यह बताना है कि निम्नलिखित में से नवीन विकसित ध्वनियां कौन हैं। ठीक, अब आप लोग थोड़ा सा दिमाग लगाओ और फिर देखो कि इसमें से कौन हो सकता है। थोड़ा इसके लिए मैं समय आपको दूंगा ताकि आप लोग अपना दिमाग लगा सकें और बता सकें। ठीक है, श्रीमन्नारायण नारायण नारायण, श्रीमन नारायण नारायण नारायण, श्रीमन्नारायण नारायण नारायण, श्रीमन नारायण नारायण। इसमें पहले तो दो दो है, इसमें तीन ठो दे दिया गया, एक ठो इसमें से गलत है। रुको, निम्नांकित में से नवीन विकसित ध्वनियां जो अगर हम बताएं कि नवीन विकसित ध्वनियां अगर होंगी तो वह केवल ख ग ल नहीं होता, इसके पीछे बिंदी टाइप की लग के आती है, जो आप पढ़े होंगे अरबी फारसी की जो आ, होते हैं नहीं, जिसमें जो क ख ये सब जो होते हैं, इससे यह निकल करके आती हैं। फिलहाल ऐसे यह क ख वाला है, ये सब तो स्वर हैं ये और व्यंजन नहीं, ये नहीं, ये ल हटाओ यहाँ से, ये आपका ऑप्शन ए क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन इस वाले में भी कुछ एरर है, आगे जब भी होगा तो उसको हम हटाने की कोशिश करेंगे। तो एक यहाँ पर एरर थोड़ा था, ख और ग लगाइए, ठीक है। आगे देखते हैं, निम्न में से कौन सा घोष वर्ण है? किसको घोष कहा जाता है, कौन सा अघोष? तो घोष और अघोष के बारे में अगर आपको पता होगा तो आप जरूर उत्तर देना, हालांकि संस्कृत वाला रूल लगाओगे तब भी कोई ज्यादा बुराई नहीं करोगे, ठीक है। बताओ, हस संवारा नादा घोषाश्च, हस संवारा नादा घोषाश्च। हस प्रत्याहार में जो आते हैं वो घोष होते हैं, ठीक। हस संवारा नादा घोषाश्च, सवार नाद घोष, घोष किसमें होते हैं? हस प्रत्याहार में। तो हस प्रत्याहार में वर्गों के पहले सॉरी पांचवें, चौथे और तीसरे वर्ण आते हैं, और साथ में साथ में आप देखोगे तो ह य व र ल ए आता है। तो थी हटाओ, पहला वर्ण, दूसरा वर्ण हटाओ, क्या बचेगा? सी। वर्गों के पांचवें, चौथे और तीसरे वर्ण घोष होते हैं, इतना ध्यान से रखना, ठीक है, दिमाग में। और वर्गों के पहले और दूसरे क्या होते हैं? अघोष होते हैं। अघोष फिर घोष, इतना ध्यान देना। वर्गों का पहला दूसरा अघोष, फिर तीसरा चौथा पांचवा घोष, इस तरीके से। आगे चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में कौन सा अमानक वर्ण है। हेरी राम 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 राम, अमानक वर्ण, यह क्वेश्चन बीएड में भी पूछा गया है, बहुत सही, 99 में यूपी टेट 2016 में पूछा गया है। प्रश्न संख्या 15 में बताओ, ये हिंदी से क्वेश्चन आता है और यहीं पर ऐसे क्वेश्चन में गलत हो जाते हैं। किसको? ये तो दो दो बार यहाँ पर छप गया है भाई, एक ही ऑप्शन, हम्म, एक तो दो दो ऑप्शन यही में छप गया है। ख और धन ये सब तो ठीक है, हो जाते हैं। मानक में भ को लिखा गया था उस टाइम पे, जो उत्तर माना गया था कि भ को, फिलहाल यहाँ पर दो दो आंसर हैं तो आप लोग किसी पे भी आंसर कर सकते हैं। भ को माना गया था अमानक वर्ण में। नेक्स्ट क्वेश्चन, क ग ज फ, ये अभी देखो इसके बारे में हम चर्चा कर रहे थे। यह ध्वनियां कैसी हैं? यही ध्वनियां हैं जो अरबी फारसी की बताई गई हैं, यही क ख ग, क ख ज फ, ये जो आते हैं ना ये सब। और जो अरबी फारसी में एक्चुअल में जब आता है ना तो इसके नीचे बिंदी टाइप की लग करके आती थी, हम जहां तक हमको याद है ये इस टाइप की जब बन करके आती है ज फ इस तरीके से, वो जो वर्ण होते हैं वो आपके बन करके आते हैं। टाइपिंग में हमको लगता है कि इस तरीके से यहाँ पर दिया गया है। हालांकि जो अरबी फारसी में जो आई थी ना उसके नीचे जहां तक हमको याद है कि उसमें यह डॉटेड वाले के साथ छपना चाहिए, न छाप पाए हो वो अलग बात है, लेकिन उसी तरीके से आता है। जैसे अगर मैं बाद में बताऊं कि आपको जो दिखाई देता है यह कॉपी, टॉफी ना, ए वाला भी, ए वाला भी बाद में ही जनरेट हुआ है। ये ये तो लगभग 2001-2 के आसपास मीटिंग जब हुई थी पूरे हिंदी विभाग वालों का, तब शायद उसमें यह चीज़ों को ये दिया गया था, टॉफी, कॉपी, हैं, डॉक्टर, कॉफी, डॉफी, इस टाइप की जो ध्वनि है वो वो कुछ इस तरीके से बन करके निकलता है। इस वाले की ये सब बाद में उसमें जोड़े गए थे। शुद्ध व्यंजन का रूप जिसे क ख ग हलंत वाला होता है वह होता था, तो वो चीज तो उसमें रहा ही होगा, ठीक। अरबी फारसी के साथ में इस तरीके से जो जफरा जो बोल, लोग बोलते हैं उस टाइप की छप के आनी चाहिए। वो एक दो जगह हमको लगता है कि ऐसे वो नहीं छाप पाए होंगे नीचे ऐसे वाला, तो लग रहा है कि ऐसे छप गया होगा, इसीलिए वह इस तरीके से क्वेश्चन धीरे धीरे छपने लगा। बट ऐसा नहीं होना चाहिए। तो वो, वो जो हिंदी फारसी वाले में है, वो लोग जो जानते होंगे जानते होंगे, वही है वो। स ध्वनि का उच्चारण स्थान, ये देखो एकदम बिल्कुल परंपरागत क्वेश्चन है, जो अलग होगा उसके लिए जब हम डिटेल लाएंगे तो बिल्कुल उसमें हम आपको बता देंगे, स्पष्ट दिखा देंगे। NCERT में वो छपी होगी, ठीक है, हाँ जो NCERT में होगी ना वो छपी होगी। पांडेपुर से हैं कोई, चलिए बहुत अच्छा। उसके लिए आप क्या करिए कि फिर से सब्सक्राइब कर कर करके और आल पर वे, वे लगाइएगा तब होगा, आल पर, ठीक है, उस पर। और नीचे जो नंबर दिए जा रहे हैं उस पर भी आप संपर्क कर सकते हैं, और नीचे आपका टेलीग्राम लिंक दिया गया होगा उस पर भी आप कर सकते हैं। जो कार्यालय का नंबर है, E-Learningwithdurgesh कार्यालय का जो नंबर नीचे चल रहा है उस पर आप संपर्क कर सकते हैं अधिक जानकारी के लिए। कौन सा नोट्स किसकी कब कहाँ कौन सी क्लास में लेगी, वहां से वो पूरा समय समय पर वो अपडेट होता रहता है। प्रश्न संख्या सत्रह में अगर हम बात करें, प्रश्न संख्या सत्रह में थोड़ा फास्ट चलेंगे अब। श की ध्वनियां क्या हो जाएंगी, ईचू य शा नाम तालु, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, बी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन अगर हम बात करें, जो क्वेश्चन फिर से आ रहा है महाप्राण का क्वेश्चन है कि महाप्राण वर्ण कौन सा होगा, तो वर्गों के दूसरे, चौथे और सल वाले क्या होते हैं, महाप्राण होते हैं। तो वर्गों का दूसरा वर्ण यहां पर आपके सामने दिखाई दे रहा है, यह क्या हो जाएगा, महाप्राण हो जाएगा। आगे वाले क्वेश्चन में हम देखते हैं कि आ, हिंदी शब्दकोश में अंग और अह किस वर्ण के बाद आता है, उसके साथ आता है कर रहे हैं। तो ध्यान दीजिएगा, हिंदी शब्दकोश मतलब डिक्शनरी में अगर आप जब डिक्शनरी खोजते हैं तो उसमें दिखाता है ना, पहले क क क क, फिर ख ख ख ख, फिर ग ग ग ग, ऐसे पहले क क, फिर का का, फिर की की, फिर कु कु, इस तरीके से आता है ना, उसमें क्रम होता है उसका कि डिक्शनरी में खोजते वक्त में, जैसे सभी लोग डिक्शनरी अगर खोजते हैं अंग्रेजी वाली, तो उसमें सबसे पहले वर्ण सब ए वाले आते हैं, फिर ए ए वाला आता है, फिर ए बी वाला, इस तरीके से आता होगा, आप देखे होंगे ऐसे ही, फिर बी वाला, फिर सी वाला। वहीं पूछ रहे हैं कि अंग और अह किस वर्ण के साथ आता है, अ अ अ या आ, किसके साथ में वह दिया गया है। एक ये भी पूछा जाता है और एक कई बार क्वेश्चन यह वाला पूछा जाता है, छह वाले किसके साथ आते हैं। तो इस प्रश्न का उत्तर जो बताए वो थोड़ा सा बुद्धिमान समझ में आए। तो निश्चित तरीके से इस प्रश्न का उत्तर क्या होगा, अ वाले के साथ आता है, किसमें, अ दोनों सही इसमें दे दिया गया है, फिलहाल एक को आप कर लीजिए। तो इसके साथ में आता है, अ वाले के साथ में आ जाएगा अंग और अह, क्योंकि जब आप पढ़ते हैं अ आ इ ई उ ऊ ऐसे तरह पढ़े हुए, उसी तरीके से लास्ट में जब जाता है तो अंग अह उसी में अ वाला साथ में दे दिया जाता है। दिक्कत यहाँ पे नहीं आती है, दिक्कत वहां पे आती है जब क्वेश्चन में यह लिख दिया जाता है कि छ वाले में क्या आता है, छ, छ जो होता है यह, यह किसके साथ आता है। तो यह वाला क्वेश्चन थोड़ा सा हमको लगता है कि लोगों का जटिल हो जाता है ना। छ क्रम, छ का क्रम किस वर्ण के बाद आता है, तब वो हो जाता है कि वह क के बाद आता है। यही लोग नहीं समझ पाते हैं कि क के बाद क वाले के ख के पहले आ जाता है यह, मतलब क के वाले क्रम में ही छ मिलेगा। क्यों? क्योंकि छ बना ही किसी से है, इससे बना है, तो क के बाद वाला जो स बारी आएगी उसमें छ मिल जाता है, ठीक। और यहाँ पे वो कह रहे हैं कि यह किसमें आएगा, तो वह आपका अ में ही आ जाएगा। तो यहाँ से इस क्वेश्चन को आप लोग करेक्ट करें, दिमाग में अपने रखें। आगे चलिए देखते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस शब्द में री स्वर नहीं है? किस शब्द में री स्वर नहीं, मतलब इसमें से कौन सा शब्द है जिसमें यह री वाला नहीं लगा है, ठीक। तो ये तो सरल क्वेश्चन है, हमारे समझ से आप लोग कर लोगे कि हाँ इसमें से कौन सा होगा, ठीक। यहाँ पे देखो कृपा, जिसको गुजरात साइड वाले लोग बोलते हैं कृपा, है? हाँ बिल्कुल कहते हैं कृपा, ठीक है। और यहाँ पर कृष्णा, यहाँ पर दृष्टि बोलते हैं मातृपुत्र। <laughs> समझ नहीं आता, ध्यान देना यह री वाला जो है यहाँ पे है, इसलिए देखो यहाँ पर रिवाज लिखा गया है, यह डी आपका इनकरेक्ट है, यह री वाले से नहीं बना है बल्कि वह र पे ई की मात्रा ह्रस्व ई लगी उससे बना है। प्रयत्न के आधार पर ल किस प्रकार की ध्वनि है न, पार्श्विक है कि उत्क्षिप्त है, प्रकंपित है, संघर्षहीन है। अभी मैं इसके बारे में क्वेश्चन बताया था कि इसमें बताओ क्या होगा, और इस क्वेश्चन के बारे में अभी जस्ट मैं पीछे लिखा था कि लुंठित र होता है और पार्श्विक ल होता है। ये क्या है? पार्श्विक है। यह संस्कृत में इसका जिक्र नहीं आता है पार्श्विक का, आप लोगों के में आता है, आप लोग इसको यहाँ पे ध्यान दो, यह पार्श्विक है ल। आगे देखते हैं, ठीक, यहाँ पे देखो, निम्न में से कौन सा शब्द अमात्रिक है? अमात्रिक, कारखाना, अमिताभ, कल, रव, चह, चहाना। प्रश्न संख्या 22, आप लोग संस्कृत से दृष्टि से देखेंगे तो आप कहोगे कि नहीं इसमें भी मात्रा है, लेकिन ये हिंदी में इसको अमात्रिक मान लेते हैं। क ल र व, जैसे यहाँ पे हम कह दें ल र व क, फिर कह दें भ व र ख, कह दें म म ह र, ठीक, इस तरीके से क ल र व, यह एक किताब भी चलता है ना, इसमें कहते हैं बिना मात्रा का, जबकि संस्कृत की दृष्टि से देखेंगे अगर आप इसके गहराई में जाएंगे तो आप कहेंगे कि इसमें भी मात्रा है और वो सभी में लगा है, वह है अ। कौन सा है? अ, ठीक। लेकिन अब यहाँ पर क्वेश्चन इस तरीके से आएगा तो इसमें तो भाई साफ दिख रहा है मात्रा, इससे साफ दिख रहा है मात्रा, इसमें भी दिख रहा है, तो आप सी वाले को लगाना। यही अंतर है हिंदी और संस्कृत में। जो लोग पूछते हैं हमसे कि गुरुजी क्या अंतर है, यही अंतर है। अब बताओ नासिक के व्यंजन कौन सा है, नासिका से कौन उच्चरित होगा, इस प्रश्न का आप बताओ, ठीक। ये तो आपका सही आंसर है, बढ़िया है।
दिमाग काम कर जाता है और आप उत्तर सही कर देते हो। बहुत सही। सभी लोग अगर अच्छा लग रहा हो बिल्कुल लाइक करना, क्योंकि हम ये जानते हैं कि गुरु से कपट और न मित्र से चोरी, और के हुई निर्धन के हुई कोढ़ी। तो गुरु जी से झूठ बोलोगे तो नारायण फिर सोचो कितना कष्ट भोगोगे, हैं? झूठ बोलोगे इसी जगह। कम से कम एक लाइक करने में क्या जा रहा है भाई, लाइक करने शेयर करने में क्या जा रहा है। पंचमाक्षर नासिका से होता है ना, ठीक, यम नम नासिका च, ये जो पंचमाक्षर तो नासिका से आता है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ए और ऐ वर्ण क्या कहलाते हैं? ए और ऐ वर्ण क्या कहलाते हैं? नासिक के मूर्धन्य ओष्ठ या कंठ तालव्य। तो ए और ऐ बनता कैसे है? जब हम अ में ई मिलाते हैं तब ए बनता है। अब अगर हम बात करें कि फिर से अगर हम अ में ए को मिला दिए तो ऐ बन गया। अगर यहां पे देखें तो क्या है, यह कंठ की है, यह किसका है, ईचू ऐसा नाम तालु का होगा। अब समझ लो कि ये का क्या हो जाएगा, कंठ तालु होगा और क्या होगा। तो राइट आंसर क्या आएगा यहां से, 24 में उत्तर क्या बनेगा, डी बनेगा। ए का भी कंठ तालु, ए का भी कंठ तालु। इसी तरीके से मैं बता दूं कि ओ बनता है अ और उ से, ठीक, ओ दीर्घ बनाओ ह्रस्व होता है, इससे बनता है। तो इसका होता है कंठ, इसका होता है ओष्ठ, कंठोष्ठ हो जाता है। ओ दौतौ कंठोष्ठम, ए दैतौ कंठ तालु। यह सूत्र आप लोग पढ़े होंगे संस्कृत में। निम्नलिखित में ओष्ठ ध्वनि नहीं है, बताओ ओष्ठ वाली ध्वनि कौन सी नहीं है? तो ओष्ठ वाले में सोचो, इतना अच्छा पीजीटी में क्वेश्चन आ रहा है, पहले इतना सरल सरल क्वेश्चन आता था, वो लोग बता बता के मास्टर हो गए हैं, हाँ लेक्चरार हो गए हैं, और आप लोग बताओ इतने कठिन से क्वेश्चन को सॉल्व कर करके अभी भी बेचारे सब लपट रहे हैं इसी में। ऐसे सरल क्वेश्चन अगर बनने लगे तो आ, आ, आज लेक्चरर का सीधे प्रोफेसर बन जाओगे, हैं। तो प फ ब भ म उपपदमानिया नाम ओष्ठ हुए, सब ओष्ठ के हैं, सब ओष्ठ के हैं। यह तालु का है, क्या है, च तालु का है। 25 नंबर का क्वेश्चन का उत्तर आ जाएगा तालु। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन, ये थोड़े सा बड़ा क्वेश्चन आपको दिख रहा होगा, शायद कट रहा होगा, मैं उसको पढ़ दे रहा हूं, बैक करने की कोशिश कर रहा हूं, हो सकता है कि आ जाए। दिख गया कि नहीं? चलो ये बहुत छोटा सा दिख रहा है, इसको सेट करने में थोड़ा सा दिक्कत होगी, बस आप लोग इसको बस कर लो ना, और भी बड़ा कर दें क्या, आ जाएगा लग रहा है, कट रहा होगा, थोड़ा सा कट रहा होगा, आप इसको एडजस्ट कर लो दिमाग में कि हिंदी के जिन वर्णों का उच्चारण करते समय केवल श्वास का प्रयोग किया जाए उन वर्णों को क्या कहते हैं? जिसमें केवल श्वास का प्रयोग किया जाए, या आप हिंदी में ऐसे क्वेश्चन को पढ़ते हैं, इनको कहते हैं अघोष। क्या कहते हैं? अघोष। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन, चलो इस क्वेश्चन का बताओ, जल्दी बताओ, देखते ही टपका दो। टूट पड़ो वीरों, टूट पड़ो, टूट पड़ो शत्रु पे, कर दो उसका काम तमाम। जय जय माँ, जय जय भारत माँ, जय जय हिंदुस्तान। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम लोग चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, ठीक, प्रश्न संख्या सत्ताईस। सत्ताईस का उत्तर क्या कहोगे? सत्ताईस का उत्तर क्या कहोगे आप लोग? अल्प प्राण, अल्प प्राण वर्गों के पहले, तीसरे, पांचवें वाले होंगे। नारायण श्री हरि, इतना तेज घंटी नहीं बजना चाहिए भाई, इतना तेज घंटी बजेगा तब तो हो गया। अल्प प्राण कौन से होंगे? अल्प प्राण वाले में ध्यान देना, वर्गों के पहले, तीसरे और पांचवें वर्ण क्या होते हैं? अल्प प्राण वर्गों के पहला और तीसरा यही है। एक सेकंड में आप लोगों को थोड़ा सा म्यूट कर देता हूं और फिर से आ जाऊंगा। यहां पर क्या हो जाएगा? निम्न में से अल्प प्राण वर्ण कौन से हैं? वो क्या हो जाएगा? वर्गों के पहले और तीसरे वर्ण यहां से अल्प प्राण हो जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, निम्न में से कौन सा व्यंजन पार्श्विक है? देखो ये पार्श्विक वाला क्वेश्चन बार बार आ रहा है। ल र से लुंठित, र को लुंठित कह दिए और पार्श्विक ल को कह दिए। किसको कह दिए? पार्श्विक किसको कह दिए? ल को कह दिए हैं। जल्दी से उत्तर करो और आगे बढ़ो। ठीक, जीआईसी पीजीटी 2009 में कितने सरल क्वेश्चन आए थे, सब इधर से आ गया था क्या? लो, ये यूजीसी नेट जेआरएफ जेआरआर का जेआरएफ होना चाहिए ना, जेआरआर का जेआरएफ होना चाहिए। 2005 में क्वेश्चन पूछ दिया गया है कि कौन सा पश्च स्वर है। आ? कौन सा कौन सा स्वर पूछ दिया गया? पश्च स्वर। चलो बता दो, अग्र स्वर में ई ई ए आई यह आता है, और पश्च स्वर में क्या आते हैं? आ उ ऊ ओ औ ना, और एक आता है यह आ, यह वाला ना। अब मैं अभी भी क्या बताया हूं, ध्यान देना, यह है पश्च स्वर। पश्च स्वर में कौन कौन आते हैं? अ हो जाता है आपका मध्य स्वर। मैं यहाँ पे लिख दूं, आपको बता दूं यहाँ पर, ताकि आप लोग बार बार जब आएगा तो हम बार बार नहीं बताएंगे, इसको लिख दे रहे हैं। एक होता है अग्र, एक होता है मध्य, एक होता है पश्च। ओम हरि ओम, ओम हरि ओम, पैर का तो हम्म।
अग्र, मध्य, पश्च। ये जो अग्र ध्वनियां हैं, अग्र स्वर हैं, यह आता है आपका ई ए ऐ, ऐसा ई ई ए ऐ, यह चले जाते हैं, कहां से निकलती हैं? अग्र, ई ई अगवे से निकल जाता है। जो अ होता है वह मध्य से निकलता है। कहां से निकलता है? ये जो ह्रस्व अ है, यह जिसको हम लोग बोलते हैं, यह मध्य से आता है। आ, फिर उ, दीर्घ उ उ उ, ओ, अ, ओ औ, यह भी आ और यह भी आ, यह पश्च वाली हैं। ठीक, तो आप ये दो रट लो इसको, ई ई ए ऐ और अ को कह दो मध्य, यही क्वेश्चन पूछा जाएगा, ए अ को कहा जाएगा मध्य, अग्र वाले में यह आ जाएंगे। इसका मतलब ये सब तो कट कर दो, यह वाला आपका बच गया क्योंकि स्वर ही कहा था, तो स्वर ये सब तो थे नहीं, ये तो सीधे सीधे। अब बताओ ये कठ, ये क्वेश्चन कठिन थोड़ी ना कहा जाएगा, इसमें तो सभी व्यंजन दे दिया गया है। क्वेश्चन में पूछा पश्च स्वर कौन है, स्वर एक ही ऑप्शन है। ये तो चीटिंग हुआ ना जी, हाँ? कि नेट के परीक्षा में पूछ रहे हैं निम्नलिखित में से कौन फलाने स्वर हैं और, और तीन ठो व्यंजन डाल दे रहे हैं उसके अंदर। ये तो भाई हम तो कहेंगे कि ये तो चीटिंग हुआ है। तो ऐसे ऑप्शन आ जाए तो बहुत ही अच्छा है। मतलब निम्नलिखित में से कौन राष्ट्रपति हैं, कहीं के भी क्वेश्चन कठिन डाल दिया जाए और उसमें से तीन ठे गाय भैंसों के नाम डाल दिया जाए और एक ठो नाम डाल दिया, तो निश्चित तरीके से भाई गाय भैंस तो कहीं राष्ट्रपति है नहीं, वो पक्का पता चल जाएगा। फलों का नाम, खिचड़ियों, ये सब नाम दे, ये क्या मतलब ऐसे क्वेश्चन यूजीसी नेट में हिंदी वालों के साथ में कुछ न कुछ किया गया है। भाषा की सबसे छोटी इकाई है, भाषा की सबसे छोटी इकाई है। प्रश्न संख्या तीस, इस प्रश्न को आप सभी लोग उत्तर करो कि भाषा की सबसे छोटी इकाई क्या है। ठीक, अभी जो क्वेश्चन एक पीछे आता है, भाषा की सार्थक लघुत्तम इकाई, तो सार्थक लघुत्तम इकाई क्या था वहां पर? ध्वनि था। अब यहाँ पे क्वेश्चन क्या पूछ दिया गया है, भाषा की सबसे छोटी इकाई क्या है। ठीक, मैं ये सोच रहा हूं कि यहाँ पे डी वाले में कुछ डाल दूं, देख लेते हैं कि वहां पर क्या सटीक रहना चाहिए, और नहीं रहेगा तो फिर तो हम आपको तो पता है कि जो हम डाल देंगे उसके अनुसार से फिर जो उत्तर आएगा वही होगा। ठीक है, तो भाषा की सबसे छोटी इकाई, भाषा की सबसे छोटी इकाई क्या होगी, आ, हम थोड़ा देख लेते हैं कि अगर उसमें से कुछ और भी दे दे तो ठीक है। ठीक, यहाँ पे लिख देते हैं हम वर्ण ही डालो, वर्ण क्वेश्चन में था, टेट वाले में जो तेरह में आता उसमें वर्ण लिखा था, छूट गया है, तो इसमें आप वर्ण और वर्ण ही आंसर करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, वर्ण और वर्ण ही क्या हो जाएगा, करेक्ट। जो छूटे हैं कहीं कहीं एक आध दो छूट गए हैं उसको सही कर लिया जाएगा जल्दी से जल्दी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित वर्गों में से कौन सा मूर्धन्य ध्वनियों का है, कौन सा मूर्धन्य है, ये बताओ। आप लोग क्वेश्चन करते जा रहे हो, हाँ, टीजीटी में टफ दे रहे हैं, टीजीटी में टफ दे रहे हैं, लेकिन ऐसा उनको करना नहीं चाहिए ना, ऐसा करना नहीं चाहिए। मैं ये दे रहा था कि कभी-कभी ऑप्शन में ही खोजने पड़ जाते हैं उसी के अनुसार क्या है। मूर्धन्य क्या है, तो ऋतु रसाणाम मूर्धा। बताओ जीआईसी पीजीटी जो 2009 में हुआ था वो कितना सरल क्वेश्चन आया था। अभी तक चार पांच क्वेश्चन सब आप वर्णमाला से ही क्वेश्चन कर दिए हैं। हाँ? इतना सरल क्वेश्चन 2009 वाले जितने सब लेक्चरर बने हो सोच लो कि क्या आप क्वेश्चन देके गए थे। हलवा, इसको क्या कहते हैं, जल्दी से छाटो बत्तीस नंबर में, जल्दी से छाटो, इसमें क्या कहते हैं इसको। अकुह विसर्जनीया नाम कंठ कादयो मावसाना इस पर साह। फिर क्या हो जाएगा, यणवंत स्थानम, यवरल जो है यह अंतस्थ कहे जाते हैं, और यह पीसीएस के प्री 2013 में क्वेश्चन पूछा गया था ना। पहले क्वेश्चन वहां सही आता था, अब ही पता नहीं क्या क्या ढुचुड़ पुचुड़ करने लगे लोगों के साथ। दंत, दंतव्य या दंत्य जो होते हैं, दंत्य वर्ण है, य च त उ, तेरह में बताओ क्या हो जाएगा दंत, तो ऋतु लसा नाम दंता, ऋतु लसा नाम दंता। अभी मैं केवल एक जो बेसिक चैप्टर होता है उस पर हम चर्चा कर रहे हैं। अभी मैं कुछ हिंदी के विकास जो होते हैं इतिहास संबंधित उसके पीछे वाले पे चर्चा नहीं किया, उसको बीच बीच में कुछ कुछ क्वेश्चन करवाते रहेंगे और फिर हम क्रमवार तरीके से आगे चलेंगे। पर्यायवाची, अनेक शब्दों के लिए एक शब्द, तद्भव, तत्सम, इन सभी क्वेश्चन को हम यहाँ पर लाएंगे। फिर आप लोगों को हम गद्यांश वाले भी करवाएंगे, पद्यांश वाले भी करवाएंगे। आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में, कंठ ध्वनियां कौन सी हैं? कंठ की कंठ ध्वनियां, तो अकुह विसर्जनीय नाम कंठ, क्या हो जाएगा? क और ख किसकी हैं? कंठ की है। किसकी है? कंठ की। आगे देखते हैं, टीजीटी दस में पूछा गया था, बढ़िया क्वेश्चन आया था। लो देखो दो क्वेश्चन लगातार बढ़िया है। ओ औ किस प्रकार के वर्ण हैं, मतलब उच्चारण स्थान से दो क्वेश्चन। लोग उच्चारण स्थान को हल्के में लेते हैं। जितने लोग हमारी डिटेल क्लास देखे होंगे उच्चारण स्थान की, सोचो कितने अच्छे से वो करते आए होंगे, उनको पता होगा कि हाँ क्या है उसमें। ठीक, आगे देखते हैं, चलो देखते रहो। बहुत सही, बहुत सही नारायण। क्या मिल जाएगा? ओ औ किस प्रकार के वर्ण हैं? ओ दौ तौ कंठोष्ठम, तो क्या हो गया? डी करेक्ट हो गया पैंतीस में। छत्तीस में अभी हम धीरे धीरे स्पीड बढ़ा देंगे तो आप लोगों को हम टारगेट करेंगे कि एक घंटे में कम से कम पचास क्वेश्चन किया जाए। कौन वर्ण ओष्ठ के नहीं है? ओष्ठ वाले नहीं है। ठीक, प फ ब भ म ई है ना, आ क्या है? अको विसर्जनीय नाम कंठ है। ठीक, आर टेट में 2011, यूपी टेट 18 में क्वेश्चन पूछा गया है। अल्प प्राण ध्वनियों के समूह कौन से हैं? कौन किसमें अल्प प्राण है? देखो ये भी किसमें आया है? ग्यारह में आया है ना। अल्प प्राण तो वर्गों के पहले, तीसरे, पांचवें, तो त थ इसमें आ गया, ये नहीं है, च छ ज झ ञ, यह वाला है, ट ठ दूसरा होगा नहीं, ख दूसरा होगा नहीं, ये क्या हो जाएगा? पहला तीसरा पांचवा यही है, क्या हो जाएगा? यह अल्प प्राण ध्वनियां कही जाएंगी। वर्ण शब्द का अर्थ नहीं होता क्या? रंग, आकाश, जात या अक्षर। बहुत अच्छा क्वेश्चन आया। अब थोड़ा सा इसमें देखो टाइप इसमें थोड़ा सा चेंज कर दिया गया था, कह सकते हैं पर्यायवाची संबंधित यह क्वेश्चन है ना। तो वर्ण माने रंग भी होता है, वर्ण किस वर्ण के जात भी होता है, अक्षर भी होता है, आकाश नहीं होता, ठीक। नभ माने आकाश होता है, अंबर ना, तो यह आकाश नहीं होता इसमें। घोष नहीं है, है? घोष नहीं है, तो अब कौन घोष होगा? पहले बताया था घोष अघोष, ये मैं बताया था अभी। तो हंस संवारा नादा घोषाश्च, हंस संवारा नादा घोषाश्च, तो हंस वाले घोष होते हैं और खर वाले क्या होते हैं? अघोष होते हैं ना। तो घोष नहीं है अर्थात हंस न हो, हंस न हो मतलब तीसरा चौथा पांचवा न हो, अर्थात पहला दूसरा वाला हो। तो पहला दूसरा कौन से हैं? तो किसका है? ये स्वरों का तो होता नहीं है। तो किसका है? त थ पहला वर्ण है, ठीक। ये तीसरा नहीं होगा, ये नहीं होगा, क्या हो जाएगा? बी। बोलो आया समझ में कि नहीं आया? हमारा जो यह सूत्र है बड़ा अच्छा है, हंस संवारा नादा घोषाश्च खरो विवारा श्वासा अघोषाश्च ना, उससे आप कर लोगे। आयुष्मान भव, दिग्विजयी भव, चिरंजीव यशस्वी भव, कीर्तिमान भव। संस्कृत की क्लास आगे हो जाएगा, गुड़ दोपहरिया, गुड़ दोपहरिया। संस्कृत की क्लास चार बजे से अब लेंगे प्रतिदिन, ठीक है। अब चार बजे से करेंगे, अभी यह एक बजे से हिंदी चलाएंगे। अच्छा, घोष अघोष ना क्लियर है, ध्यान से देखना, इसके लिए हमारे महामंत्र की ओर आपको लौटना पड़ेगा घोष और अघोष के लिए। और अगर केवल व्यंजनों में ध्यान देना है तो बस इतना ध्यान दो कि वर्गों के पहले दूसरे, यहां पर इसको कह देना अघोष, और तीसरे चौथे पांचवें को कह देना घोष। लो इतने ही क्लियर करो, इतने में ही क्लियर कर लो। जैसे क ख ग घ ङ, फिर च छ ज झ ञ, ठीक। तो इसमें यह जो आते हैं पहले और दूसरे, पहले दूसरे, यह सबको कह दो अघोष। फिर ये तू तीसरे चौथे पांचवें, तीसरे चौथे पांचवें, तीसरे चौथे पांचवें, तीसरे चौथे पांचवें, ये सबको कह देना घोष। इसको अघोष, उसको घोष। क्लियर हो गया? इतने से क्लियर कर लो, नहीं क्लियर होगा तो फिर हमारे महामंत्र की ओर हम चलेंगे। महामंत्र क्या होता है कि बोलो आई उंडरिल कए ओंग य च हय वर ट लण य मंगण नम। उधर चलेंगे तो समझ में आ जाएगा, फिर और डिटेल चल जाएंगे फिर।
किन ध्वनियों को अनुस्वार कहा जाता है? किसको अनुस्वार? स्वर के बाद आने वाली नासिक की ध्वनियां, या स्वतंत्र रूप से उच्चारित ध्वनियां, या स्वर के साथ आने वाली ध्वनियां, या व्यंजन के बाद आने वाली ध्वनियां। प्रश्न संख्या 40, उत्तर क्या होगा? जो नाक से बोली जाए वही नासिक के होती हैं, तो 40 का हो जाएगा ए। इसमें आओ, वर्णमाला कहते हैं शब्द समूह को, वर्गों के संकलन को, शब्द गणना को, वर्णों के व्यवस्थित समूह को, वर्गों नहीं, वर्णों के व्यवस्थित समूह को। बताओ इसमें से कौन सा ज्यादा सही लगेगा? कौन? शब्द समूह को नहीं कहते हैं, वर्णों के संकलन को कह सकते हो, बट लेकिन वर्णमाला वो नहीं है, संकलन कह सकते हो उसको, ठीक। वर्णों के व्यवस्थित जो समूह होते हैं ना, क ख ग घ ङ च छ ज झ ञ, ये जो उसके क्रम में है रखेंगे, व्यवस्थित तरीके से रखे गए हैं, वह वर्णमाला होता है। और यह क्वेश्चन बहुत अच्छा है, इस पे विवाद हो सकता था, कुछ लोग कहेंगे नहीं वर्णों के संकलन को, लेकिन ध्यान देना व्यवस्थित जो समूह होते हैं। एक क्वेश्चन आया है परीक्षा में, बहुत ही महत्वपूर्ण, कई बार लोग गलत कर देते हैं उसको। निम्न में से कंठ ध्वनियां कौन सी हैं? कंठ से उच्चारित होने वाली, तो आपको विसर्जनीय नाम कंठ, ठीक, रेलवे में सत्तानवे में पूछे ये है। आगे देखते हैं, स्थान के आधार पर बताइए कि मूर्धन्य व्यंजन कौन से हैं। मूर्धन्य, तो मैं आपको बता दूं कि री टू र साड़ा मूर्धा, तो इसमें आएगा ट ठ ड ढ ड़, तो ड ढ ड़ ये आ जाएंगे, क्या हो जाएंगे, यह मूर्धन्य हो जाएंगे। बताओ बिल्कुल अगर समझ में आ रहा है तो बिल्कुल बताते चलो, और जो लोग नहीं पढ़े हैं हमसे वो डिटेल वाली कहीं पढ़ते रहें, या जब भी मैं कोई सूत्र बोलूं तो उसको ध्यान से सुनते चले। आगे फिर से देखो एक क्वेश्चन आया है कि स्पर्श, फिर घोष, स्पर्श घोष इसको बोलते हैं, स्पर्श घोष महाप्राण और ओष्ठ ध्वनियां है, ध्वन व्यंजन है। पर ये देखो ओष्ठ कौन सा होगा, उपुपधमानिया नाम ओष्ठौ, क्या तो उ इसमें स्वर है नहीं, प फ ब भ म वाले में आएगा, तो प फ ब भ म, तो ये त थ द ध में जा रहा नहीं होगा, ये भी नहीं होगा, ये भी नहीं होगा, प फ ब भ म में ओष्ठ यही है, ये भी महाप्राण, सब इसी में, मतलब केवल एक ठो हम चेक किए सब चेक हो गया। ये क्या था, त थ द ध में जाएगा, त थ द ध वाले होते ना लितुलसा नाम दंता से हो जाएंगे, दंत, ये भी दंत, और ये ह वर्ण आपका इसमें है ही नहीं, इसमें अकु विसर्जन नाम कंठा में चला जाएगा। यह ओष्ठ में केवल भ बच रहा है, और जब ऑप्शन ही केवल भ बचा तो और आगे सब कुछ सही है, सब सही है, सब मिला लो। अरे भाई हम क्या बताएं, पीजीटी 9 में बड़ी गजब गजब क्वेश्चन आया है, कितने क्वेश्चन सोचो, पीजीटी 2009 में कितने क्वेश्चन आए थे, कितना बेहतरीन क्वेश्चन आया होगा। लो फिर से एक क्वेश्चन, ओम हरि ओम, पूरा वर्णमाला से ही क्वेश्चन आया था क्या 2009 में है? निम्नलिखित में से कौन सा स्वर संवृत्त है? कौन सा स्वर संवृत्त है ना? आ ऐ आ औ ऐ, यहां से एक जो है ऑप्शन आपका नारायण हो गया है, बस <laughs> रुक जाओ, इसमें से भी हम देख करके अभी आपको बता देते हैं कि इसमें से कौन सा यहाँ पर एक ऑप्शन और होना चाहिए। निम्नलिखित कौन सा स्वर संवृत्त है? ठीक, संवृत्त है।
यहां पर एक ठो और होना चाहिए, आ औ सी ऑप्शन होना चाहिए यहां पर, ई, तब उसके बाद ए, और ई ही आपका क्या हो जाएगा, संवृत्त हो जाएगा, क्योंकि स्वरों का संवृत्त होता है और इस वाले स्वरों का, ठीक, यह ई अ ई उ इस तरीके के जो चल रहे हैं, केवल ह्रस्व से अवर्ण से प्रयोग दशा वो उसमें बताया गया था ना, सॉरी क्षम्यता, इसमें क्या लिख दिया गया है, कौन सा स्वर संवृत्त है। और यहाँ पर आपका क्वेश्चन ई अगर लेते हो और संस्कृत में क्या किसको संवृत्त माना गया है, संस्कृत में, संस्कृत में दूसरा सूत्र लगता है, यहाँ पर दूसरा सूत्र लगता है। ये ये चीज हमको बताना है, ध्यान देना, संस्कृत वाले इस वाले से थोड़ा सा ध्यान से समझना। संस्कृत में क्या होता था कि सभी स्वरों के लिए सभी स्वर विवृत होते थे, क्या होते थे, सभी स्वर विवृत होते थे, वो प्रयत्न के आधार पर। लेकिन जो यहाँ पे संवृत्त और ये जो है आपका विवृत्त है, अर्ध संवृत्त है, यहाँ तीन तरीके से डिवाइड किया गया है। एक है संवृत्त स्वर, ध्यान से देख लो क्योंकि यहाँ पर यह अंतर है, संवृत्त स्वर, फिर क्या है विवृत्त स्वर, और फिर एक होता है उसमें बीच में पहले करो एक एक सेकंड, इसको जोड़ लो दिमाग में क्योंकि ये संस्कृत से थोड़ी अलग है, टोन पकड़ा रहता है दिमाग में संस्कृत का ना, इसलिए लहरा दिए वही। संवृत्त स्वर, अर्ध संवृत्त स्वर, फिर विवृत्त। दिख रहा है कि नहीं, थोड़ा इधर का एक साइड कर लो, विवृत्त और उसके बाद अर्ध विवृत्त, ठीक। ये देखो पहले कौन कौन से होते हैं, इसको दिमाग में नोट करो। जो लोग जानते हो तो ठीक है, जो लोग नहीं जानते हैं वह देख लें, संस्कृत वाले हमारे खास तौर पे देखें क्योंकि यहाँ गलती हो सकती है। यह जो दीर्घ ई और दीर्घ उ है, इसको डाल दिए संवृत्त में, और ये ह्रस्व ई और ह्रस्व उ को डाल दिए अर्ध संवृत्त में। माने एक तरीके से देखा जाए तो ई और उ के ग्रुप को डाल दिए किसमें, संवृत्त में। विवृत्त में अगर हम बात करें तो इसमें आ गया आपका आ, अ, औ, यह विवृत्त में। और अर्ध विवृत्त में क्या हो गया, अ, ए, यहां पर ओ को भी डाला गया और एक जो इस तरीके से आता है अक्षी वाला आ, इसको अर्ध विवृत्त में डाल दिया गया है। तो आप इस चीज को थोड़ा सा दिमाग में रखो कि संवृत्त अगर आएगा, संवृत्त स्वर तो यह दीर्घ वाले के साथ बताया जा रहा है, अर्ध संवृत्त को ई और उ बताएंगे, विवृत्त स्वर आ, ए, औ बताएंगे, अर्ध विवृत्त में अ, ए, ओ और इस वाले आ को बताना, इसको रटना पड़ेगा। इसकी स्क्रीनशॉट ले सकते हो, रख लो, क्योंकि यह संस्कृत से थोड़ी अलग है। संस्कृत में दूसरा सूत्र होता है, दूसरा नियम काम करता है, और सभी स्वरों के लिए विवृत्त बता कर करके केवल ह्रस्व से अवर्ण से प्रयोग्य दशा संवृत्तम बताते, सबको विवृत्त बता देते हैं। तो उसका नियम से यहाँ पे थोड़ा सा चेंजिंग आएगा, अब आप लोग देख सकते हैं कि कौन सा स्वर संवृत्त है। तो ये जो ई वाला आया है, यह देखो अर्ध समृद्ध समृद्ध, अब यहाँ पे अर्ध नहीं लिखे हैं तो समृद्ध यहाँ पे अगर देखा जाए तो आ औ तो हो नहीं पा रहा है, क्योंकि समृद्ध में ई और उ ही आ रहा है। तो इसमें से आप इस वाले को कर लेना, लेकिन इस तरीके का क्वेश्चन दिमाग में जरूर बैठा के चलना कि यह कौन सा किसमें जाएगा, फिर अर्ध और पूर्ण यह दोनों थोड़ा सा ध्यान देना, ये ध्यान देने वाली बात है। छियालीस नंबर के क्वेश्चन में अगर हम बात करें, छियालीस नंबर के क्वेश्चन में अगर हम बात करें तो बताओ इसमें क्या होगा। ब की जो ध्वनि है वह कैसी है? क्वेश्चन पूरा आ रहा है या कट रहा है? ठीक है। ब की जो ध्वनि है यह किस तरीके की है? दंत्य है, ओष्ठ है, फिर या फिर यह है जो वात्सर्य लिखा है, या फिर तालव्य है ब की। तो आप ब वाले ध्वनि में बताएं क्या होगा। कभी कभी कुछ क्वेश्चन इस तरीके के आ जाते हैं जिसको जब आप जैसे दूसरे भाषा में जैसे संस्कृत में पढ़ रहे थे तो वो अलग, हिंदी में पढ़ रहे हैं तो वो अलग। तो कुछ चीजें आप दिमाग में जो है रखे रहेंगे तो आपको काम देगा कि हाँ यहाँ पर यह नहीं ऐसा है, ठीक। तो प फ ब भ म आता है तो ओष्ठ है, तो, तो ओष्ठ ओष्ठ क्लियर है, यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं है। एक क्वेश्चन थोड़ा सा वही उधर से घूम के आया। फिर से बताओ दंत है, सब पीजीटीएम है, सब 2009 गलती तो नहीं छाप दिए हैं जी, ये 2009 2009 खोजना पड़ेगा पेपर में। वैसे जहां तक संभव है वो सब लोग सही किया गया है एनालिसिस, अब उस टाइम के पेपर में फिर फिर से देखना पड़ेगा, अदरवाइज इसको हटा ही देंगे क्योंकि बहुत सारा क्वेश्चन उसी में थोड़ी ना आया होगा। निम्नलिखित में से दंत ध्वनि है, कभी कभी कॉपी पेस्ट लोग करते हैं बनाते वक्त में तो वो भी गलत जगह टपकाए देते हैं। इतना क्वेश्चन या 2009 वाले पेपर जिसके पास होंगे वो फिर से एक बार दिखेगा तो समझ में आएगा। ऐसे दंत में से दंत ध्वनि है, दंत ध्वनि क छ त प, तो ऋतु ल सा नाम दंता, ऋतु लसा नाम दंता। देखो ये भी कौन सी दंतोष्ठ की है, दंत और ओष्ठ, वकारस्य दंतोष्ठम, सूत्र आपको याद होगा, वकारस्य दंतोष्ठम, ठीक। तो क्या हो जाएगा, व का सूत्र है अलग से। अब यहां देखिए चेंज हो गया, देखो यहाँ पे चेंज हुआ, फिर सेम था। अल्प प्राण व्यंजन है, अल्प प्राण महाप्राण फिर आ रहा है, बहुत तगड़ा आ रहा है, वो एक तीन पांच अल्प प्राण है, दूसरा दूसरा एक दूसरा एक क्या हो जाएगा, सी अल्प प्राण हो जाएगा। क्वेश्चन अभी मैं पूरा वर्णमाला पर आधारित क्वेश्चन में लिया था और आप देखिए कि क्वेश्चन इसमें अल्प प्राण, उच्चारण स्थान, लुंठित, पार्श्विक, विवृत, समृत, इससे संबंधित क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, ठीक है। इस क्वेश्चन का उत्तर बता तो आप लोग।
इस वाले क्वेश्चन पे आप लोग जवाब दें, इस वाले क्वेश्चन पे आप लोग जरूर जवाब दें। लास्ट क्वेश्चन अभी का, सभी लोग उत्तर करें। बहुत अच्छा, बहुत अच्छा, बहुत अच्छा, सभी लोग उत्तर करें। इस वाले प्रश्न में उत्तर सभी लोग करें, सॉरी इसी प्रश्न में कौन सा वर्ण स्पर्श नहीं है, स्पर्श नहीं है तो कादयो मावसाना स्पर्शा, यह अंतस्थ दिया गया है। क्या है यह? अंतस्थ दिया गया है ना। सभी लोग एक बार जरूर बताना कि सारे क्वेश्चन कैसे रहे, और जो हमारे साथ में अभी दे रहे हैं सर आप सबसे बोल दीजिए कि क्वेश्चन आंसर से पहले आंसर ना दें, क्वेश्चन आने से पहले आंसर, अरे तो क्वेश्चन आने से पहले आंसर ना देने का क्या मतलब है? क्वेश्चन तो आ ही गया है, क्वेश्चन आएगा तभी ना दिखाई देगा, ऐसे थोड़ी ना क्वेश्चन का आंसर कोई दे देगा। <laughs> वो लोग देते होंगे। ये अनअकैडमी की ओर थोड़ी ना है कि जब मैं पोल नहीं दिया तब तक कट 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 टाइप कर दें। इसमें पोल में नहीं दिया जा रहा है, यहाँ पैसे दिया जा रहा है। प्रिया यादव, नगीना यादव, फरीन बानो, नंदिनी और फरीन बानो, रोहित कुमार, सुप्रिया चतुर्वेदी, प्रियंका कुमारी, उसके बाद विभा पांडे, ज्योति गुप्ता, श्री सिंघानिया और फिर प्रियंका त्रिपाठी। सर संस्कृत की क्लास नहीं चलेगी क्या? चलेगी, शाम को अब चार बजे चलाएंगे उसको। ठीक, बहुत नीक रहे, बहुत बहुत धन्यवाद। मस्त सर जी, बहुत बहुत धन्यवाद। देव शाक्य, प्रियंका त्रिपाठी, प्रिया यादव और फरीन बानो, श्री। अब जिसको कुछ भी पूछना है पूछ सकते हैं, मैं अब आप लोगों का चैट ले रहा हूं, जल्दी बताएं। बिल्कुल पचास क्वेश्चन हो गए हैं, पचास क्वेश्चन बस इतना ही करवाएंगे, कल से थोड़ा फास्ट करवाएंगे, एक घंटे में ही पचास करवा देंगे, क्योंकि हिंदी है ज्यादातर पढ़ करके समझ में आ जाएगा आप लोगों को। ठीक है, देव शाक्य हैं और राजू चौहान हैं, राजू चौहान बिल्कुल सही। और जो जिन लोगों को कोई भी प्रॉब्लम और हो, कुछ पूछना हो तो आप लोग पूछ सकते हैं। जय माता दी, जय माता दी चतुर्वेदी, पूर्णिमा सिंह, बहुत अच्छी क्लास थी सर, मजा आ गया, थैंक यू. आगे और भी बढ़िया क्वेश्चन लेके आएंगे और बढ़िया लेके आएंगे जी। हाँ बिल्कुल, है टेट के लिए बता तो देखने रहे आप, टेट का है, टीजीटी का है, पीजीटी का है, उसमें यूपी ट्रिपल एससी के क्वेश्चन डाल दिए गए हैं, लेखपाल, नलकूप विभाग, आरआरबी, जो भी क्वेश्चन उसमें हमको सामान्य में लगेंगे कि सामान्य हिंदी संबंधित क्वेश्चन महत्वपूर्ण है, वो क्वेश्चन मैं जरूर डाल दूंगा। यह क्लास बिल्कुल डेली होगा, ठीक, बिल्कुल डेली होगा। यह क्लास एक बजे से आप लोगों को इस पर मिल रहा है, अभी अभी एक बजे से डेली होगा। जब भी कोई नया अपडेट आएगा तो उसको हम बता देंगे। हिंदी के सारी क्लासेस आप लोग जरूर शेयर कीजिए। संस्कृत क्लासेस चार बजे डाली जाएंगी, चार बजे से लाइव होगी। उसके बाद वाली जो क्लासेस और भी अटैच होंगी उसकी सारी नोटिफिकेशन आपको elearningwithdurgesh Telegram को आप सर्च कर सकते हैं, उस पर सारी डिटेल डाल दी गई है। नहीं अब इस पे पचास क्वेश्चन, अब हम संस्कृत को लेकर के आएंगे एक दो घंटे बाद संस्कृत को, अभी एक घंटे बाद शायद आप लोगों को दुर्गेश सर भी कुछ क्वेश्चन करवाएंगे दूसरे सब्जेक्ट के, पर्यावरण या फिर जो भी है, और सारी क्लासेस आप लोगों को मिलेंगे, बहुत बेहतरीन तरीके से क्लास चलाई जाएंगी, तो आप लोग बिल्कुल रेडी हो जाइए। और आवश्यकता पड़ी तो और भी क्लासेस जो भी अभी होंगे सब।
नहीं, आप पीछे रहे होंगे फरीन बानो, आप आपकी वीडियो पीछे चल रही होगी। यहां से बताओ, जब मैं क्वेश्चन बिना फ्लैश करवाए कोई से कैसे कोई जान जाएगा कि तिरालीस में क्या है या चौवालीस में क्या है? वो आप पीछे रही होंगी, आप आपका वीडियो पीछे चल रहा होगा, लो चैट जो है आपको ता, ताजा दिखाई दे रहा होगा, वीडियो पीछे चल रहा होगा। चलिए ठीक है पूर्णिमा, ऐसा ही क्लास होगा। जो देखो हम बताए हैं ना कि जो पहले से जो क्वेश्चन अभी आए हैं, जो पहले से लेकर के अभी तक आए हैं, हमको सारी चीजों का दिमाग में लेकर चलना है। सबको मैं एक लेवल से लेकर चलूंगा, उसमें आप ध्यान से देखिएगा, एक दो क्वेश्चन जरूर आया होगा इसका। ठीक, अभी मैं जितना क्वेश्चन करवाया हूं केवल एक दो चैप्टर से करवाया हूं, आगे जब और चैप्टर आ जाएंगे फिर आप देखोगे तो हाँ क्वेश्चन ज्यादा मैच करेंगे। आप खोज करके देख लेना, उसमें एक दो क्वेश्चन जरूर होगा। ठीक, हर पेपर में एक ही उच्चारण स्थान आना चाहिए ना, कहीं कहीं दो तीन ज्यादा कभी कभी पूछ लिया गया है, अदरवाइज एक या दो क्वेश्चन का एक ठो उच्चारण स्थान, एक ठो जो उसका अल्प प्राण महाप्राण, ये सब क्वेश्चन, तो सारे क्वेश्चन इसी एक ही चैप्टर से आ गए तो पॉसिबल नहीं है ना। हाँ अभी नहीं, अभी आगे मिक्स करेंगे अनिल, अभी आगे करेंगे, ठीक है। हाँ मेरे यहाँ सुबह बारिश हुई थी, अभी सही है, अभी आगे मिक्स करेंगे। पहले क्या है कि मैं चार छह दस दिन क्या है कुछ जैसे तद्भव तत्सम अनेक शब्दों के लिए एक शब्द ऐसे ऐसे कर करके चैप्टर वाइज कुछ करवाऊंगा, फिर उसको मिक्स करना स्टार्ट करूंगा। चैप्टर वाइज करवाने में क्या होगा कि आपकी पहले एक बार बेस बन जाएगी दिमाग में, ठीक, क्वेश्चन का लेवल जब एक बार गाड़ी चल जाती है फिर स्पीड बन जाती है अपने आप। हाँ बिल्कुल वर्णमाला से क्वेश्चन आएंगे, हम कैसे मान ले नहीं आएगा, इतने सारे क्वेश्चन हर जगह आ रहा है। अभी बहुत सारे क्वेश्चन है वर्णमाला से जो अभी हम और करवाएंगे, ऐसी बात थोड़ी नहीं इतना नहीं है, लेकिन यही आता है उच्चारण स्थान, स्पर्श कौन है, अंतस्थ कौन है, महाप्राण कौन है, अल्प प्राण कौन है, यही सब क्वेश्चन है, ठीक है। हाँ ठीक, अरे तो मेरे यहाँ भी, भी ते, तेज बारिश होने वाली होगी, हालांकि आपके यहाँ जो है वो पहाड़ होगा ना, इसकी वजह से थोड़ा सा वो टकराया होगा तो जल्दी से बारिश हुई होगी। किसी का कुछ और भी क्वेश्चन हो तो जरूर पूछ सकते हैं आप लोग। उसके बाद हम सीधे मिलेंगे चार बजे संस्कृत की क्लास में। आप सभी लोग जो लोग संस्कृत पढ़ रहे हो, टेट की तैयारी कर रहे हो, संस्कृत वो लोग जरूर दें। और, और किसी की परीक्षा में संस्कृत तो आ नहीं रहा है, लेकिन अगर इसमें जरूर दे रहे हैं तो आप लोग टेट उसमें जरूर चलिए, ठीक है। तो अभी के लिए बस इतना ही, किसी को कुछ पूछना है तो ठीक है, अदरवाइज मैं सेशन को आप करूंगा। चलिए, टेट super TET में बहुत हेल्प करेगा ये क्वेश्चन। इलाहाबाद में अभी हो, अच्छा तब बारिश वहां हो रही होगी, अभी वहां से सौ किलोमीटर इधर है तो कहाँ से बारिश होगी। ठीक है, फिर तो हम यहीं पे रोकते हैं। सर्वे भवन्तु सुखिनः, सर्वे सन्तु निरामयाः, सर्वे भद्राणि पश्यन्तु मा।